नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे haryana में Heavy licence बनवाने की प्रोसेस के बारे में। प्रोसेस का पहला स्टेप ये है कि आपको एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। अगर आप खुद से नहीं कर सकते तो किसी फ़ोटोशॉप वाले से करवा सकते हो। डीटीएस एक साइट है, डीटीएस haryana, उस पर रजिस्ट्रेशन होता है भाई। फ़ोटोशॉप वाले से करवाओगे दो ढाई सौ रुपये आपसे वो ले लेगा। वैसे इसकी कोई फ़ीस नहीं है, आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना है। Mobile number, name, email ID और एड्रेस, क्वालिफिकेशन, इतना सब कुछ उसमें मेंशन करना होता है। फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करनी होती है। वो रजिस्ट्रेशन करके प्रिंट निकलवा कर आधार कार्ड, फैमिली आईडी और एक, एक या दो फ़ोटो लेके साथ में अपने डीटीएस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जाना होता है। कहीं वो बस स्टैंड में भी होता है और किसी किसी का थोड़ा इधर उधर भी होता है भाई, ज़्यादातर बस स्टैंड में ही होता है। वहाँ वो फाइल जमा करवानी होती है। उसके बाद एक दो महीने में अपना नाम आता है। वेटिंग लिस्ट कई बार कई ज़िले ऐसे हैं जिनमें वेटिंग लिस्ट नहीं होती, यानी वहाँ पे तत्काल उनका नाम आ जाता है बैच में। और कई जगह हैं जहाँ सीटें कम है वहाँ उनको वेट करना पड़ता है। तो एक दो महीने कम से कम लग जाते हैं। उसके बाद अपने पास एक मैसेज आता है कि आपका बैच इतनी तारीख से इतनी तारीख तक शुरू हो रहा है भाई। तो वो बैच तारीख से पहले पहले अपने को एक फ़ाइल ऑनलाइन करवानी पड़ती है। ऑनलाइन फ़ाइल का हज़ार रुपये अगर आप सीधा शॉप वाले को देते हो तो वो अपना कर देते हैं सारा कुछ। वैसे अगर आपको करना है तो उसमें आपका एक एफिडेविट लगेगा, एक नोटरी करवानी पड़ती है कोई, और मेडिकल लगता है। तीन सौ साढ़े तीन सौ की एक रसीद ऑनलाइन कटती है। लर्नर लाइसेंस की फ़ीस कटती है, डेढ़ सौ रुपये की एक फ़ीस कटती है, तीन सौ की एक कटती है। कुल मिला के अपना हज़ार रुपये में हो जाता है सारा। तो वो फाइल ऑनलाइन करवा ली, उसका जो फिजिकल डॉक्यूमेंट होते हैं, आधार कार्ड, पुराना लाइसेंस और जो अपन फ़ीस कटवाते हैं उनकी रसीद और फ़ोटो, ये सारा कुछ लेके और डीटीएस उसमें ट्रेनिंग में, ट्रेनिंग स्कूल में अपने को जमा करवाना होता है। वहाँ जमा करवाने के बाद अपना बैच शुरू हो जाता है। जिस तारीख को मैसेज आया होता है उस तारीख को अपने को जाना होता है पहले दिन। वहाँ अपनी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है। पैंतीस दिन की ट्रेनिंग होती है जिसमें संडे की छुट्टी होती है, और कोई गवर्नमेंट हॉलीडे अगर आती है तो उसकी भी छुट्टी होती है। कई बार छुट्टी हो जाती है लेकिन कई बार नहीं होती, ज़्यादातर हो ही जाती है। कोई बीच में अगर होली दिवाली कोई त्यौहार आ गया या कोई और आ गया तो उसकी छुट्टी कर देते हैं वो। अदरवाइज़ आपको साठ अटेंडेंस पूरी करनी होती है, साठ हाज़िरी पूरी करनी होती है। एक अंगूठा सुबह लगता है, एक शाम को लगता है। बायोमेट्रिक से अटेंडेंस लगती है भाई अपनी।
और आठ घंटे सुबह अगर जिस टाइम लगाओगे उसके आठ घंटे बाद ही दूसरी शाम वाली अटेंडेंस लगेगी, उससे पहले लगा दिया तो आप एबसेंट माने जाओगे। और इसके बाद की प्रोसेस मैं अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि मेरा खुद की ट्रेनिंग अभी चल रही है, तो उससे पहले मैं नहीं बताऊंगा भाई। पता है फिर भी नहीं बताऊंगा, क्योंकि पता नहीं प्रोसेस बाद में चेंज भी हो सकता है। लेकिन मैं पहले खुद पे अपना लाइसेंस बनवाऊंगा, फिर आपको अगली वीडियो में सारा प्रोसेस बताऊंगा। अभी तक का इतना ही है। जर्नल के मोटे मोटे मानो आप पैंतालीस सौ छियालीस सौ रुपये लगते हैं और एस सी बी सी का पैंतालीस छियालीस सौ में लाइसेंस खर्चा भी हो जाता है भाई। आने जाने का खर्चा मिला के सारा इनका टोटल भी उतना लगता है और जनरल का फीस फीस पैंतालीस सौ लगती है, पैंतालीस छियालीस सौ। इनकी साढ़े सत्रह की साढ़े सत्रह सौ की एक रसीद कटती है और जनरल की तीन हज़ार की कटती है। दो सौ अस्सी इनके ऊपर जी जी एस टी के लगते हैं और जनरल के पाँच सौ चालीस लगते हैं। तो कुल मिला के एस सी बी सी का पैंतालीस सौ में लाइसेंस बन के अपने घर तक आ जाता है और जनरल वालों की उतनी फ़ीस कटती है, आने जाने का किराया भाड़ा वो अलग से है। ठीक है, इनका जनरल का डबल लगता है भाई। बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। धन्यवाद।